यानि कि bringing the various items of information together to determine a result जिससे वो result अख़ज कर सकता है अच्छा इसके बाद है step 6 interpreting कि अब वो जो उसने कहा कि मेरे पास 2000 बच गया है उसको interpret भी करेगा न कि ultimately मुझे फाइदा हुआ या नुकसान हुआ तो जैने कि deciding the meaning and importance of the information in various reports वो जहां पर जितनी भी उसकी reports आती है उनमें उसको वो रिपोर्ट करेगा यानि कि अगर वो trading account बनाता है उसके बाद जितने उसके expenses उनको आगे चलके वो लेके जाता है profit and last की statement फिर आगे लेके फाद किया वो balance sheet में लेके जाता है तो आज के दिन में जितनी चीज़ें उसने की उसका effect यहां पर एक दिन तक खतम नहीं हुआ वो आगे चलके कि जितने भी effect होंगे उसको इसाब किताब रखना होगा और इसको हम कहते हैं step 6 में interpreting इसके बाद टाइपस आफ बिजनेस हम बात कर लेते हैं कि किस तरह के बिजनेस हो सकते हैं हमारी डेली लाइफ में भी हम अब्सर्व करते हैं सब्सके बिजनेस के अगर हम बात करें तो यह ट्राइवसाना यह एक entertainment का बिजनेस है इसके बाद है गराडू इंडोनेशिया यह transportation का बिजनेस है यह hilton hotels है यह hospitality and lodging के बिजनेस करते हैं और यह क्या है service कर रहे हैं यानि कि service provide कर रहे हैं bank BRI यह financial services देता है telecom cell जो है यह telecommunication की services देता है तो यह हम बात कर रहे थे services का business यानि कि जिसमें product involved नहीं होती बलकि सिर्फ और सिर्फ इंसान के जो काम की बात होती है यानि कि उसको service करता है services देता है product का लिए देन नहीं होता इसके बाद है merchandising का item यानि के चीज़ें लें दें अब चीज़ें इसमें इन्वाल हो जाती है इसमें मेटाहरी है यह general merchandise है इसके toys city है यह toys है यानि के toys एक जगाते है बनाते है और देते हैं यह merchandising का business है electronic city है consumer electronics है amazon.com है यह क्या है internet box वगरा music या videos वगरा retailers जो काम करते हैं य इनकी product होती है और यह merchandising का काम करते हैं merchandising का मतलब क्या होता है कि एक चीज लेता है और दूसरा चीज देता है और उसके बदले में जो चीज लेने वाला वह payment करता है और जो चीज देने वाला वह payment receive करता है इसके बाद है manufacturing का business manufacturing का आपने ये एक समयना है कि जो हमने merchandising की हमने जो merchandising की जो बात की थी उसमें एक complete हमारे पास product available होती है जो के उसमें को काम का नहीं होता service की बात है कि उसमें कोई चीज इन्वाल्व नहीं होती अब सुरी फर दैट के इतना शोर आपको पढ़ रहा है कि अब हम manufacturing की बात करते हैं तो manufacturing का एक business ऐसा होता है जिसमें हमारे पास raw material होता है जिसको हम machinery में डालते हैं और process करते हैं यानिके यह Toyota Asta motor है यह cars और trucks बनाते हैं इनके पास raw material है जिन में processing करते हैं और चीज़ें बनाके फिर वह product बनाते हैं अपनी इंटल कंप्यूटर की chips बनाते हैं बोइंग यह जैट aircraft बनाते हैं अब एरक्राफ्ट ऐसे नहीं बन जाता है उनके पास raw material लाता और चीज़ें बनती है इस तरीके से एड़ यह जानी डॉस है यह एथलेटिक के शूज एंड अपेरल चीज़ें बनाते हैं इसके लवा कोका कोला यह बिवरेज यानिके मिश्रूबात बनाते हैं इसके लवा पोलिट्रॉन है यह स्टिरियो एंड टेलिवीजन बगारा बनाते हैं तो यह क्या है manufacturing का बिजनेस जिसमे ट्रेडिंग के बिजनेस हो सकता है manufacturing जिसमें चीजें मोल्ड की जाती है बनाई जाती है यह बात अब यह तो होगी प्रोड़क्ट यानिके लेंद देन का हिसाब किताब बिजनेस किस तरह का हो सकता है अब हम और गनाइजेशन जो बिजनेस का रही होती यह किस निचर क्यो partnership यह होता है कि जब एक से ज्यादा लोग अकट्थे हो जाते हैं और वो business करते हैं तो उसके जवाब में जो उनको earning होती हो सारी के सारी डिस्रीडिट कर लेते हैं और इसमें ट्रस्ट पार्टनर्शिप डीड होता है जिससे वह मुएदा करते हैं अपस में जितने भी partners होते और कम अजब कम दो partners होने चाहिए दो से ज्यादा अगर banking सेक्टर है तो 10 उसमें तादाद होती है और अगर नार्मल बिजनेस तो उसमें 20 maximum तादाद होती है partnership के इगर बात करें और अगर public company तो उसमें दो भी हो सकते हैं, जो company बना सकते हैं पहले फाध दाद थी public company के लिए, तो ये corporation है, इसके बारे में आज़े, चलकर हम डिटेल से पढ़ेंगे, कर्प्रेशन में यह होता है कि बहुत ज्यादा partnership होते हैं stockholders होते हैं जिनके पास shares होते हैं share और हर एक बंदा share खरीदने के जवाब में बदले में पैसा डालता है और वो पैसा company के लिए capital होता है उसी से company जो है वो project लेती है करते हैं यह सका अने के वाइधा होता ही है जसको हम डिवीडेंड कहते है और दूसरा के पास अंते кहते हैं और उस होता है उसकी वैल्यों बढ़ना शूरू हो जाती है तो यह अगर हम प्रोप्राइटर्शिप की बिजनस की बात करें तो यह एक इंडिविजुल से आउन किया जाता है इसका फाइदा क्या होता है इस इन और गनाइजिंग आप उसको बना असानी से सकते हैं आपका दिल करें इसके डिजवांटेज क्या है और इसकी डिजवांटेज जो होते हैं और इसकी लिए बहुत जाद आता है पाटनर्शिप इसमें क्या होता है से ज्यादा होते हैं लिए उन्टेर्शिंस के आप RICHARD करते हैं अगर इसमें individual एक से ज्यादा होते हैं, जो के business के मालिक होते हैं, और इसमें additional management skills भी आ जाते हैं, अगर sole proprietorship की बात की जाए तो इसमें एक individual होता है, जो आपने business को manage कर रहा होता है, जब के हम partnership की बात करते हैं, तो इसमें दो से ज्यादा लोग होते हैं, तो एक और एक 11 जैसा कहते ह हैं, तो जितने members बढ़ते जाएंगे, उनके पास scale होगी, उनके पास management अच्छी होती जाएगी और वो ज्यादा अनिक करेंगी, और disadvantage फिर इसमें है कि unlimited liability होती है, कि जितने भी इसमें investment करने वाले होते हैं, अगर general partnership का business है, तो हर एक partner की unlimited liability होती है, यानिकि business को अगर last होता ह तो उनकी personal properties वगरा भी उसमें involved हो सकती हैं और उनको लिया जा सकता है, जिनोंने इनसे पैसे लेने होते हैं, पैसे चुकाने होते हैं, एक corporation is organized under state of or federal statutes as a separate legal entity, कि कि अगर corporation की बाग की जाए तो इसके अलग से एक शनाखत होती है, जबकि proprietorship और partnership जो होता है, उसके business की अपनी जो होता है, capital आपके पास ज्यादा हो जाता है, आप bank के पास जाते हैं तो आपको loan मिल जाता है, किसी और lender के पास जाते हैं तो आपको आराम से मिल जाता है, disadvantage के क्या है, double taxation इसमें होती है क्यों कि company खुद tax पर करती है और उस से जितना फाइदा individual जो investor होता है, जो share order होता है वो earn करते हैं, वो फिर उस पर tax देते हैं, तो आज के lesson यहाँ पर खतम करते हैं, उमीद करता हूँ कि आपको basic level के जितनी पी चीज़ें से वो understanding हो गई होगी, इंशालला next topic में मिलते हैं, और detail से और आगे चीज़ें लेके चलते जाएंगे, और इंशालला इसी तरीके से, जब तक आप चीज़ों को सही तरीके से understand नहीं करते हैं, concept आपका strong नहीं होता है, चीज़ों को छोड़ें मत, आप Harvard Academy के platform से join यह lesson देख रहे थे, और इंशालला आप हमारे साथ जुड़े रहे हैं, और इंशालला आपको फाइदा होगा, और यह हमारे accounting इतनी मिशकल नहीं All the best.